हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। बेटा आज अल्काइन स्टार्ट करेंगे अपन, ठीक है? अल्काइन स्टार्ट करके खत्म भी कर देंगे। चलो स्वागत है सभी लोगों का अल्काइन चैप्टर में। मेथड ऑफ प्रिपरेशन बेटा हम देख रहे हैं, सबसे पहला है कार्बाइड से, ठीक है? पहली मेथड ऑफ प्रिपरेशन है किससे? कार्बाइड से प्रिपरेशन है। अब ये कार्बाइड कौन से वाले होते हैं जो अल्काइन बनाते हैं? देखो कार्बाइड अलग-अलग टाइप के होते हैं, आयनिक कार्बाइड भी होते हैं, कोवेलेंट कार्बाइड भी होते हैं। तो यहां पर हम कुछ आयनिक कार्बाइड के बारे में बात करेंगे। जैसे आपको दो रिएक्शन ध्यान रखनी पड़ेंगी। पहला है फ्रॉम कैल्शियम कार्बाइड, किससे? Calcium carbide. अब कैल्शियम कार्बाइड का फॉर्मूला क्या होता है? कैल्शियम कार्बाइड का फॉर्मूला होता है CaC2, ठीक है? कैल्शियम कार्बाइड होता है CaC2। इससे आप अल्काइन बना सकते हो। कैसे? इनके हाइड्रोलिसिस से, आयनिक कार्बाइड के हाइड्रोलिसिस से अल्काइन बनाई जा सकती है। तो आपको यह पता होना चाहिए कि ये जो कार्बाइड है ये किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है? तो ये जो कार्बाइड है ये किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है? ये एग्जिस्ट करता है ऐसे Ca2 plus plus जो C2 होता है ना वो होता है C ट्रिपल बॉन्ड C, यहां माइनस और यहां माइनस, Ca2 प्लस और C2 टू नेगेटिव है। इस आयन का नाम क्या है? इस आयन को हम बोलेंगे, इस आयन का कंबाइंड फॉर्मूला ऐसा लिखेंगे C2 टू नेगेटिव, ठीक है? एक बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है कि कैल्शियम कार्बाइड में कितने सिग्मा और पाई बॉन्ड हैं। तो कैल्शियम कार्बाइड में सिग्मा और पाई कहां पर बनता है? कार्बन कार्बन के बीच बनता है, और कार्बन कार्बन के बीच में बेटा एक सिग्मा और दो पाई होंगे, एक सिग्मा और दो पाई होंगे। ये एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। अब मुझे इसका हाइड्रोलिसिस कराना है। अब आप मुझे एक बात बताओ, हाइड्रोलिसिस का मतलब क्या होता है? पानी डाल दो, ठीक है? तो आप क्या करोगे, पानी डालोगे तो वाटर से इसको क्या मिलेगा? OH नेगेटिव मिलेगा। कितने? दो मिलेंगे। क्यों? कैल्शियम पे दो पॉजिटिव चार्ज है। तो ये क्या बना लेगा? CaOH whole twice, calcium hydroxide. और वाटर से H प्लस, वाटर से H प्लस किसे मिलेगा? इसको मिलेगा। कितने? दो मिलेंगे। एक इसको दे दो, एक इसको दे दो, तो क्या आएगा? CH ट्रिपल बॉन्ड CH, ऐसा। इसका नाम क्या है बेटा? इसका नाम है इथाइन। क्या नाम है? इथाइन। कॉमन नेम में इसको क्या बोलते हो? एसिटिलीन। क्या नाम है? एसिटाइलीन, ठीक है? ये होता है, समझ गए बात को? तो कैल्शियम कार्बाइड जो है वो हाइड्रोलिसिस पर क्या देता है? वो देता है आपको इथाइन या एसिटिलीन। तो ये पहली रिएक्शन है कैल्शियम कार्बाइड वाली। ये एक आयनिक कार्बाइड होता है। इसके अलावा एक और आयनिक कार्बाइड आप याद रख सकते हो मैग्नीशियम का। तो पहले आप इसको नोट करो, फिर मैं मैग्नीशियम का बताता हूं। पॉज कर लो, आराम से नोट कर लो, है ना। अब मैं आपको बताता हूं मैग्नीशियम वाला, ठीक, ध्यान से देखना।
ये तो कैल्शियम कार्बाइड हो गया। अब देखो मैग्नीशियम कार्बाइड फ्रॉम सेकंड नंबर पे है, फ्रॉम मैग्नीशियम कार्बाइड। देखना ध्यान से, मैग्नीशियम कार्बाइड से भी आप बेटा एल्काइन बना सकते हो। कैसे, बहुत ध्यान से देखना। मैग्नीशियम कार्बाइड जो होता है वो ऐसा दिखता है, Mg2C3, और ये जो Mg2C3 है ये आयनिक फॉर्म में कैसे एग्जिस्ट करता है, दो Mg टू प्लस प्लस जो C3 है वो एक्चुअल में होता है C three negative single C triple bond C negative. Combine form में इसको क्या लिख सकते हो बताओ? कंबाइन फॉर्म में लिख सकते हो सी थ्री फोर नेगेटिव ऐसा। तो वो ऐसे एग्जिस्ट करता है। अब आप क्या करोगे, वाटर से H प्लस और OH माइनस दिलवा दोगे, तो यहां पर चार OH माइनस आएंगे क्योंकि दो Mg टू प्लस है ना, तो ये बना लेगा two times MgOH whole twice magnesium hydroxide, ठीक। और यहां चार H प्लस आएंगे तो चार में से एक जाएगा इसके पास और तीन जाएंगे इसके पास, तो ये बना लेगा बेटा C H three C triple bond C H, C triple bond C H. इसका नाम क्या है? प्रोपाइन। क्या नाम है? प्रोपाइन बोलते हैं। तो कैल्शियम कार्बाइड ऑन हाइड्रोलिसिस क्या देता है आपको? इथाइन। और मैग्नीशियम कार्बाइड हाइड्रोलिसिस पर क्या देता है? प्रोपाइन, ठीक। अब एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन और होती है, पहले इसको आप नोट कर लो, है ना। एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन ये है, पॉज करके नोट कर ले, करते जाया करो, है ना। चलो, इसमें एक रिएक्शन ये है कि कैल्शियम कार्बाइड जो होता है वो बनता कैसे है। तो आपने बेटा लाइमस्टोन का नाम सुना है, CaCO3, ये क्या है? लाइमस्टोन। लाइमस्टोन को हीट करा दो, इसकी आप हीटिंग करा दो, तो ये क्या देगा? CO plus CO2। Carbonate जो है, कैल्शियम का कार्बोनेट हीटिंग पर CO2 गैस निकाल देता है, है ना। तो CO आएगा। अब ये जो CaO है इसमें आप कोक डाल दो, इसमें आप कोक डाल दो, तो क्विक लाइम, CO का नाम है क्विक लाइम, ठीक। तो क्विक लाइम की रिएक्शन कोक के साथ होगी, क्या बनाएगा ये? CaC2, ठीक है। तो ये कंप्लीट रिएक्शन भी ध्यान रखना। CaC2 कैसे बनता है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एकदम क्लियर है, एग्जाम में आ चुका है, जेई का क्वेश्चन है ये कि क्विक लाइम से आपको बेंजीन बनानी है। अभी धीमे धीमे अपन सीखेंगे तो कन्वर्जन भी सीख लेंगे, ठीक है। तो ये रिएक्शन ध्यान रखना आप, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। तो बेटा दो रिएक्शन हो गई हाइड्रोलिसिस ऑफ कार्बाइड में, एक कैल्शियम हो गई और एक मैग्नीशियम कार्बाइड के साथ हो गई। और भी कार्बाइड होते हैं लेकिन उनसे अल्काइन नहीं बनता, जैसे एल्यूमिनियम का कार्बाइड Four C three hydrolysis पर मीथेन देता है, उससे अल्केन बनता है, अल्काइन उससे नहीं बनता। अल्काइन किससे बनता है? दो कार्बाइड ऐसे हैं, ठीक है। तो दो कार्बाइड जो आयनिक कार्बाइड हैं, Mg2C3 इससे अल्काइन बनता है और CaC2 इससे अल्काइन बनता है। Al4C3 से और B2C beryllium का, Al4C3 aluminium का और बेरिलियम का B2C उससे मीथेन बनता है, ठीक है। कुछ कार्बाइड ऐसे होते हैं जो हाइड्रोलाइज ही नहीं होते, जैसे कोवेलेंट कार्बाइड आपके हो गए, जैसे SiC वगैरह हो गया ये, ठीक है। तो SiC के हाइड्रोलिसिस से कुछ नहीं होता, हाइड्रोलिसिस में रिएक्शन नहीं करते वो, इस टाइप से कार्बाइड होते हैं। अभी अल्काइन चैप्टर पढ़ रहे हैं बेटा, तो दो ध्यान रखो, एक कैल्शियम कार्बाइड, एक मैग्नीशियम कार्बाइड, एकदम क्लियर। चलो बेटा आगे बढ़े, ये कैल्शियम हो गया, ये मैग्नीशियम हो गया था। आगे चलते बेटा, अगली रिएक्शन है फ्रॉम डीहाइड्रोहेलोजनेशन। ये रिएक्शन हम अल्कीन में पढ़ चुके हैं, ये रिएक्शन हम अल्कीन में पढ़ चुके हैं। कौन सी वाली? अल्फा बीटा एलिमिनेशन या बीटा एलिमिनेशन या अल्कोहलिक केओएच वाली है ना। अब ध्यान से देखना आप, डीहाइड्रोहेलोजनेशन में क्या होता है, बहुत ध्यान से देखना। मेरे पास है आर सी, यहां पर एक्स लगा है, यहां पर एक्स लगा है, सी, यहां पर एच लगा है, यहां पर एच लगा है और यहां आर डैश मैंने लगा दिया, ठीक है। अब देखना जरा, इसकी रिएक्शन बेटा जब अल्कोहलिक केओएच के साथ होती है, किसके साथ? अल्कोहलिक केओएच, तो आपको पता है रिएक्शन, ठीक है, अल्फा बीटा या बीटा एलिमिनेशन वाली रिएक्शन है ये। तो अगर ये हेलोजन है, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, तो अल्फा से एक्स तो बीटा से एच निकलता है, एंटी एलिमिनेशन होता है, आपको पता है। तो ये क्या बनाएगा बताओ? ये एक्स और ये एच निकल जाएगा तो यहां डबल आ जाएगा, तो आर सी, ठीक है, इधर एक्स है डबल सी, इधर एच है और क्या है यहां पर आर डैश है, ऐसा है, ठीक। अब क्या होगा, दोबारा फिर से रिएक्शन होगी, दोबारा फिर से रिएक्शन होगी, लेकिन अब ध्यान से सुनना, पहली बार में आप अल्कोहलिक केओएच ले रहे हो और दूसरी बार में यहां लेना पड़ेगा NaNH2। बेटा NaNH2 जो है उसमें NH2 minus ion strong base होता है अल्कोहलिक केओएच से। स्ट्रॉन्ग बेस की जरूरत क्यों पड़ी, यहां पर आपको दिख रहा होगा, देखो इसके पास क्या है, लोन पेयर है, तो लोन पेयर सिंगल डबल, यहां पर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है सी एक्स बॉन्ड में, समझ रहे हो, रेजोनेंस है, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, तो आसानी से हेलोजन नहीं निकल पाएगा, इसलिए उसको निकालने के लिए स्ट्रॉन्ग बेस की जरूरत है। अल्कोहलिक केओएच में इतनी दम नहीं है कि वो एक्स बॉन्ड को ब्रेक कर दे, सी एक्स बॉन्ड को, तो इसलिए स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए NaNH2। तो क्वेश्चन में पता कैसे लिखा होगा, alcoholic KOH followed by NaNH2, इस टाइप से लिखा होगा, ध्यान रखना है ना। और ये वाली हैलाइड क्या होता है, एक ही कार्बन पर दो हेलोजन होते हैं, तो इसका नाम है बेटा विसिनल डाइहैलाइड। क्या नाम है इसका, सॉरी विसिनल ही जेमिनल, एक ही पर दो है ना, जेमिनल, अलग अलग वाले विसिनल होते हैं।
तो ये जेमिनल डाईहेलाइड है। तो जेमिनल डाईहेलाइड की रिएक्शन अल्कोहलिक KOH से होगी तो क्या बन जाएगा? अल्काइन बन जाएगा। कैसे? ध्यान से देखना जरा। पहली वाली तो आप समझ गए, दूसरी वाले में भी ऐसी करोगे। इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा और ये बीटा, अल्फा से एक्स और बीटा से एच निकलेगा, ठीक। तो कैसा दिखेगा? R C triple C R dash, alkyne बन गया, ठीक। Geminal dihalide alcoholic KOH followed by NaNH2, क्या करना है आपको बेटा? अल्काइन बनाना है। अब ये जो जेमिनल डाईहेलाइड जैसा काम करता है वैसा ही विसिनल डाईहेलाइड भी काम कर जाएगा। तो ये मैं इसको ए पार्ट बोल रहा हूं, ठीक है, ये ए पार्ट है, नोट करो, फिर मैं विसिनल वाला बताता हूं। क्लियर? चलो देखना जरा ध्यान से। अब मैं इसी में विसिनल वाला कर देता हूं। कैसे? ये तो जेमिनल हो गया, अब देखना विसिनल में क्या होगा। जेमिनल वाला समझ गए आप? वेरी गुड, बहुत समझदार हो। सेकंड देखना बी वाला। अगर मैं विसिनल डाईहेलाइड ले लूं ऐसा, देखो ध्यान से, अगर मैं विसिनल डाईहेलाइड ले लूं, ऐसा दिख रहा है, इसकी रिएक्शन एल्कोहलिक KOH, alcoholic KOH के साथ होगी, तो इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, अल्फा से एक्स बीटा से एच निकलेगा, तो कैसा दिखेगा? R C X double C H R dash, ऐसा दिखेगा। भाई अल्कोहलिक KOH आएगा तो एच एक्स निकाल के ले जाएगा। अब देखो यहां भी वही सिचुएशन क्रिएट हो गई, एक्स के पास लोन पेयर है, lone pair single double partial double bond character आ गया, इसका मतलब आपको यहां पर अब स्ट्रॉन्ग बेस की जरूरत है, तो NaNH2 ले लेते हैं हम, ठीक है। तो क्या करोगे, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, अल्फा से एक्स बीटा से एच निकाल लेंगे, तो आर सी ट्रिपल बॉन्ड क्या बन जाएगा? सी आर डैश। तो दोनों ही केसेस में बेटा, इधर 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 कहां जा रहे हो, इधर, दोनों ही केसेस में क्या है, दोनों ही केसेस में अल्काइन बननी है, चाहे आप जेमिनल ले लो या विसिनल ले लो, ठीक है। जेमिनल डाईहेलाइड भी वही काम करता है और विसिनल डाईहेलाइड भी वही काम करता है, अल्काइन बनाता है। समझ गए बात को? अब एक क्वेश्चन हो जाए, चलो इसको नोट करो, फिर मैं एक सवाल करवा देता हूं आपको इसका, बहुत आसान है, ठीक है। चलो भाई, तो अपन इसके क्वेश्चन कर लेंगे मेथड ऑफ प्रिपरेशन से रिलेटेड। चलो ध्यान से देखो, <clears throat> क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि C H three C C L H C H C L C H three, ठीक है, इसकी रिएक्शन आपको ऐसे लिख देंगे। क्वेश्चन कैसा फॉर्म होता है देखो, Alcoholic KOH NaNH2, ऐसा लिख देंगे। इस तरीके से आपको क्वेश्चन एग्जाम में मिल सकता है। क्या करना है, बहुत आसान है, जो अभी बताया वही करो। इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, आपने अल्फा से सीएल निकाला तो बीटा से ये एच निकाल लो। और, और, और ध्यान से देखना, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा और ये वाला बीटा, अल्फा से ये सीएल निकाला तो बीटा से एच निकाल लेना, तो कैसा दिखेगा आपको बेटा, ऐसा दिखेगा। पहली बार एच एक्स निकलेगा तो डबल बॉन्ड और दूसरी बार निकलेगा तो ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ब्यूटाइन आ जाएगा, टू ब्यूटाइन आ जाएगा। क्लियर है एकदम, बहुत आसान है। एक और हो जाए, चलो एक और कर लो। अगला सवाल ऐसा है, कोई इसमें रीअरेंजमेंट वगैरह नहीं, कुछ भी नहीं करना है ना, ऐसा। इसकी रिएक्शन करानी है आपको alcoholic KOH followed by NaNH2, ऐसा दिया होगा। ठीक है, बहुत आसान है, करोगे ट्राई करो जरा, चेक करो, मजा आएगा। इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा ये वाला एच निकाल लेना, और बेटा इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा ये वाला एच निकाल लेना। तो देखो पाई बॉन्ड कहां बनना है, अल्फा बीटा के बीच बनना है बेटा, है ना। पाई बॉन्ड कहां बनना है, अल्फा और बीटा के बीच में, तो सी ट्रिपल सी, और यहां पर पांच वाली रिंग आ जाएगी ऐसी, इस तरीके से। देखो उधर चार की रिंग इधर पांच की रिंग, बीच में ट्रिपल आ गया। समझ गए बात को? ये दो क्वेश्चन मैंने विसिनल वाले बताए, जेमिनल वाले भी एक दो देख लो, है ना, नोट करो इसको। समझ गया ना कैसे करना एग्जाम में, वेरी गुड। अगला देखना, अगर मैं जेमिनल वाले एक आध क्वेश्चन आपको करवा दूं तो वो देखो, C H three C B R B R C H two C H three, मान लो ऐसा दे दिया आपको, ठीक। Alcoholic K O H followed by N A N H two, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये वाला बीटा ले लो, यहां से एच उठा लो, ठीक। और इसके रेस्पेक्ट में किसके, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा तो ये वाला बीटा ले लेना, तो अल्फा बीटा के बीच में अल्कीन बना दो, तो C H three sorry alkyne बना दो, C triple bond C C H three, alkyne बनता ना इसमें ऐसा। अब कई लोग ऐसा भी सोच सकते हैं कि सर आपने ये अल्फा ये बीटा लिया, इधर वाला बीटा क्यों नहीं लिया? तो बेटा जब पहली बार डबल बॉन्ड बनेगा वो स्टेबल बनना चाहिए, तो डबल बॉन्ड बीच में स्टेबल होगा। और दूसरी बार आपने निकाला तो यहीं से क्यों निकाला, यहां से क्यों नहीं निकाला? बेटा अगर मैं यहां से निकाल देता तो ऐसा दिखता आपको, एलीन बन जाता। एलीन जो है वो लेस स्टेबल है अल्काइन से, ये बन जाता, एलीन बोलते हैं इसको, लगातार डबल बॉन्ड हो जाए तो, है ना, तो इसीलिए ये नहीं फॉर्म कर रहे, समझ गए। एक और हो जाए, चलो एक लास्ट और कर लो। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि C B R, B R, C H two, C H two और सी एच थ्री। चलो भाई शुरू हो जाइए। क्या करोगे? Alcoholic K O H followed by N A N H two. तो क्या करना, ध्यान से देखना। इसके लिए बेटा इस साइड से तो तुम कर नहीं सकते, क्यों? यहां एक ही एच है, आपको दो एच निकालने होंगे। तो इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, ये वाला एच उठा लो, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा और ये वाला बीटा, एक और एच उठा लो, ठीक है। तो दोनों एच निकल जाएंगे, दोनों बी आर, तो आपका आंसर ऐसा आ जाएगा, ठीक है। ईटी लिख सकता हूं मैं इसको, देखो क्या यहां ट्रिपल आ जाएगा और ये ईटी हो गया। यहां देखो इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा था, एक बार एच यहां से और दूसरा भी यहीं से निकलेगा, तो दोनों एच निकले, दोनों बी आर, अल्काइन बन गया। तो सिंपल रिएक्शन है डिहाइड्रोहेलोजनेशन, ज्यादा कुछ करना नहीं इसमें, alcoholic K O H followed by N A N H two, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़े। तो बेटा ये दो मेथड ऑफ प्रिपरेशन होती है आपकी। अब चलते हैं अपन प्रॉपर्टीज पर। एल्काइन में बहुत ज्यादा रिएक्शन नहीं है, कुछ नई रिएक्शन है, बाकी मैक्सिमम रिएक्शन रिपीट होती है। क्यों? अल्कीन जैसी रिएक्शन ही यहां होती है, बस कुछ अलग टाइप की रिएक्शन अल्काइन देता है, अल्कीन नहीं देता है। जैसे पहली रिएक्शन यहां एसिडिक नेचर, अल्काइन बेटा एसिडिक नेचर की होते हैं, लेकिन कौन से वाले? टर्मिनल अल्काइन। कौन से वाले? टर्मिनल अल्काइन एसिडिक नेचर के होते हैं, ध्यान रखना। देखो तो एसिडिक नेचर में ऐसा लिख रहा हूं मैं, terminal alkynes, terminal alkynes are acidic in nature, acidic in nature. Terminal alkyne acidic nature की होती है। जैसे अगर मैं आपसे बात करूं R C triple bond C H, इसको मैं टर्मिनल अल्काइन बोलूंगा और इस वाले को भी टर्मिनल बोल सकते हैं। मतलब ध्यान से सुनना, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, ये अल्काइन होता है सी ट्रिपल सी, उनमें से किसी भी एक जगह एच हो जाए तो वो टर्मिनल होता है, सिंपल सा। सी ट्रिपल सी में से बेटा किसी भी एक जगह एच हो जाए तो वो क्या हो जाता है? टर्मिनल हो जाता है। क्या हो जाता है? टर्मिनल हो जाता है। दोनों जगह है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो तो सुपर टर्मिनल बोल सकते हैं उसको, है ना, तो वो अपनी सुपर टर्मिनल बोल दो उसको। अब क्या होगा यहां पर ध्यान से देखना, तो ये टर्मिनल अल्काइन एसिडिक नेचर की क्यों है बताओ? कोई भी एसिड एसिड क्यों होता है? H प्लस रिलीज करता है भैया, है ना। तो कोई भी एसिड एसिड इसलिए है क्योंकि उसको क्या देना है? H प्लस देना है। और H प्लस देने के बाद H plus देने के बाद जो एनायन बनता है वो स्टेबल होना चाहिए। क्यों? इस पर अगर मैं हाइब्रिडाइजेशन पूछूं तो sp होता है, और परसेंटेज एस कैरेक्टर अगर ज्यादा है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर ज्यादा है तो स्टेबिलिटी ज्यादा है। किसकी? नेगेटिव आयन की स्टेबिलिटी ज्यादा है। नेगेटिव आयन की स्टेबिलिटी क्या है? ज्यादा है। सिंपल सा, एस करेक्टर ज्यादा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, नेगेटिव आयन की स्टेबिलिटी ज्यादा। तो ये ट्रिपल बॉन्ड में ही स्टेबल होता है, डबल और सिंगल में स्टेबल नहीं होता है। इसलिए अल्काइन एसिडिक नेचर के होते हैं, अल्कीन एसिडिक नेचर का नहीं होता है, है ना। तो अल्काइन H plus release कर देता है। अगर यहां बात करूं मैं, यहां पर अगर बात करूं तो ये क्या करेगा, ये ऐसा बना लेगा। अगर मैं एक H निकाल के दिखाऊं तो ऐसा दिखेगा, ठीक है, और ये आयन की स्टेबिलिटी इसी से, बाकी दूसरा H भी निकल जाएगा यहां पर, ठीक है। दूसरा निकालना चाहो तो ऐसा निकल सकते हो, C negative triple C negative ऐसा, ठीक। तो इसमें एसिडिक H एक होता है, जिस H को हम एक्टिव H भी बोलते हैं, एसिडिक तो बोलते हैं, एक्टिव भी नाम है इसका। इस H को, ये H क्या होते हैं? एक्टिव H, ठीक है। एक्टिव मतलब जो आसानी से निकल जाते हैं। एसिडिक और एक्टिव हाइड्रोजन, ठीक है, एसिडिक और एक्टिव H, ये वाला भी है और ये वाला भी, ठीक है। क्लियर? एसिडिक नेचर समझ गए क्या होता है? तो अल्काइन एसिडिक नेचर के होते हैं, क्यों? वो H plus release कर देते हैं। मान लो अगर मुझे इन दोनों में एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करानी है तो बेटा ये ज्यादा एसिडिक होगा, क्यों? यहां पर R जो लगा है वो प्लस आई है, अल्काइल क्या होता है? Plus I, plus I negative ion की स्टेबिलिटी को कम कर देगा कंपेरिजन टू दिस, अगर मैं इन दोनों में कंपेयर कराऊं तो, ठीक है। तो ये वाला अच्छा एसिड है कंपेरिजन टू ये वाला। क्लियर एकदम मामला? वेरी गुड। अब एसिडिक नेचर दिखाने की कुछ रिएक्शंस होती हैं, उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। पहले इसको नोट कर लो, अब बेसिक कॉन्सेप्ट है, एकदम बेसिक से सीखेंगे अपन, सारी चीजें अच्छे सीखो, बढ़िया तरीके से रिवीजन करो, पढ़ते रहो बढ़िया, इधर उधर की बातों में मत पढ़ो, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़े, चलो देखना। अब मैं आपको एसिडिक नेचर दिखाने वाली कुछ रिएक्शन बता देता हूं, ठीक है। एसिडिक नेचर दिखाने वाली कुछ रिएक्शन बता देता हूं। तो एक काम करता हूं, मैं ऐसे लिख देता हूं, R C triple bond C H, ठीक। इसकी रिएक्शन, इसकी रिएक्शन जो एसिडिक नेचर दिखाती है वो कौन-कौन सी होती है वो देखना।
देखो इसकी रिएक्शन सोडियम के साथ करा दो, मेटल के साथ हीटिंग करा दो, इसकी रिएक्शन NaH के साथ करा दो, इसकी रिएक्शन Na NH2 के साथ करा दो। अगर इसकी रिएक्शन NaOH से कराओगे तो क्या होगा, और इसकी रिएक्शन अगर आप NaHCO3 से कराओगे तो क्या होगा, ये मुझे बताना है, ठीक है। अब ध्यान से देखना जरा, इधर पोलैरिटी सेट कर लेना, ये H प्लस और ये नेगेटिव, बॉन्ड ऐसे टूटेगा तभी तो एसिडिक नेचर दिखेगा, सही है ना। अब सोडियम क्या करेगा, एसिड अगर कोई है तो वो मेटल के साथ कौन सी गैस रिलीज करता है बेटा, yes you are right, H2, है ना। तो ये देखेगा R C triple C negative N A plus plus half mole H2 बोल सकता हूं, क्यों, एक ही H जा रहा है तो आधा मोल H2 गैस बनाएगा, ठीक। अगर एसटीपी में वॉल्यूम पूछ लिया आपसे तो 11.2 बोल देना, एक मोल का 22.4 होता है तो आधे मोल का 11.2 होगा, है ना। इधर देखो, इधर पोलैरिटी सेट कर लो Na प्लस H माइनस। अब क्यों मेटल हाइड्राइड है ना, मेटल हाइड्राइड में मेटल पे प्लस होता है तभी तो हाइड्रोजन पे माइनस होता है, है ना। तो H माइनस यहां से H प्लस निकालकर H2 बना देगा और C नेगेटिव Na प्लस से जुड़ जाएगा। तो R C triple bond C negative Na positive और H माइनस H प्लस के साथ H2 गैस बना लेगा। और H2 गैस का अगर मान लो आपसे वॉल्यूम पूछ ले तो 22.4 लीटर एट एसटीपी। अगला देखो, Na plus NH2 minus, plus minus exchange कर दो तो आएगा R C triple bond C minus Na plus और NH2 माइनस H प्लस के साथ मिलकर क्या बना लेगा, अमोनिया बना लेगा। और अगर आपसे इसका वॉल्यूम पूछ ले तो आप बोल लेना 22.4 लीटर एट एसटीपी। अगला देखना, ये तीनों रिएक्शन तो देखो बेटा पॉसिबल होती है, अल्काइन की NaOH से रिएक्शन नहीं होती। देखो अगर आप बनाने जाओगे तो क्या बनाओगे, चलो बनाओ, अगर बनाने जाओगे तो क्या बनाओगे, Na प्लस OH माइनस बनाओगे। यहां क्या है, Na प्लस और HCO3 माइनस बनाओगे। अब देखो क्रॉस में जोड़ोगे, देखना ये Na प्लस इस C नेगेटिव से तो क्या आ जाएगा, R C triple bond C minus Na plus, और ये H प्लस OH माइनस के साथ क्या बना लेगा, H2O बना लेगा। अब ये NaHCO3 इसके साथ रिएक्शन करेगा तो R C triple bond C minus Na plus, और ये HCO3 नेगेटिव, ध्यान से देखना बेटा, ये जो HCO3 नेगेटिव है ये इस H प्लस के साथ क्या बना लेगा, H2CO3 बना लेगा। अगर आप रिएक्शन कराने जाओगे तो यही बनेगा, लेकिन ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना। तो ये रिएक्शन पॉसिबल है ना ही ये रिएक्शन पॉसिबल है। ये सारी रिएक्शन होती है, ठीक, ये होती है, ये होती है, ये होती है, ये रिएक्शन नहीं होती। अब इसका मेन रीजन क्या है वो समझ लो। अब कभी भी कोई भी रिएक्शन की पॉसिबिलिटी या जिसको हम फीजिबिलिटी बोलते हैं वो कैसे चेक करते हैं, एम आई स्टार पॉइंट में लिख रहा हूं, ठीक है। अगले पेज पे ऐड कर देता हूं, ज्यादा अच्छा रहेगा, यहां जगह कम पड़ जाएगी। अब मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूं क्या ये दोनों क्यों नहीं होती और ये वाली क्यों होती है, ठीक है। अब देखना, आप पॉज करके नोट कर लो, फिर मैं बताता हूं। देखना ध्यान से, है ना, क्या पॉइंट है जो मुझे लिखना है वो देखो। चलो देखो, पॉइंट ये है भैया एम आई स्टार, क्या भैया एम आई स्टार है भैया। देखो, the reaction, the reaction will proceed in the production of, in the production of, in the production of weaker acid, in the production of weaker acid, ध्यान रखना, the reaction will proceed in the production of क्या, वीकर एसिड। दिख रहा है बढ़िया। अब ये वीकर एसिड कैसे पता चलेगा, उसके लिए बेटा आपको एसिडिक स्ट्रेंथ याद होनी चाहिए। जैसे अगर मैं बात करूं तो H two C O three की एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, ठीक, उसके बाद आपका वाटर आता है, जितनी रिएक्शन मैंने यहां ली हो उनमें लिख रहा हूं, है ना। उसके बाद वाटर आता है, वाटर के बाद अल्काइन आता है, ठीक है, अल्काइन के बाद अमोनिया आता है और अमोनिया के बाद H टू आता है। ये एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर होता है, ठीक है, जो ये रिएक्शन मैंने लिखी है उनमें बता रहा हूं। अब कॉन्सेप्ट क्या है देखो जरा, कॉन्सेप्ट ये है कि जो बनने वाला एसिड है वो वीक होना चाहिए, ठीक है। ध्यान से देखना आप जरा, पीछे जा रहा हूं मैं, है ना। देखो इधर है अल्काइन, अल्काइन है, इधर क्या बन रहा है H two C O three. तो बेटा H two C O three क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है इससे, इसलिए रिएक्शन नहीं हो रही है। क्लियर। इधर देखो वाटर क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, किससे, अल्काइन से, इसलिए रिएक्शन नहीं हो रही है। ये क्या है, अल्काइन से, वीकर एसिड है, इसलिए हो रही है। ये क्या है, वीकर एसिड है, इसलिए हो रही है। ये क्या है, वीकर एसिड है, इसलिए हो रही है। ऐसा तो स्ट्रॉन्ग एसिड अगर बन रहे हैं तो रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, वीकर एसिड की तरफ ही रिएक्शन जाती है, ये ध्यान रखना। और उसका कॉन्सेप्ट क्या है, ये है, इसको अच्छे से रेडी करना है आपको कॉन्सेप्ट को, ठीक है। क्लियर एकदम, वेरी गुड। तो ये एसिडिक नेचर वाली बात हो गई, आगे बढ़े। हम्म। अगला है बेटा एडिशन ऑफ डाईहाइड्रोजन। ये हम अल्केन में भी पढ़ चुके हैं, अल्कीन में भी पढ़ चुके हैं, एक बार रिवाइज करा देता हूं आपको। अगर मैं अल्केन की बात करूं, ध्यान से देखना, सॉरी, अगर मैं अल्केन की बात करूं तो अल्केन में कैसे कराते थे, मान लो ये है R C triple bond C R dash, ठीक है, ऐसा लिखा है, देखना इसकी reaction H two N I P T P D से कराया करते थे ना, तो ये अंडरस्टूड होता था कि ये दो मोल है, भले ही ना लिखा हो लेकिन दो मोल हम ले लिया करते थे। तो क्या करोगे, ये दोनों पाई ब्रेक करोगे, ये हम अल्केन में पढ़ चुके हैं वैसे, है ना, एक बार रिवाइज करा रहा हूं बस आपको। तो ये आ जाएगा R C H H C H H और आर डैश, ऐसा दिखेगा। और अगर अल्कीन में है, ठीक है, अल्कीन चैप्टर में हमने जो लिखी थी वो क्या लिखी थी, ध्यान से देखना, R C triple bond C R dash, उसकी रिएक्शन जो लिखी थी वो ये लिखी थी, अगर H two plus P D C ले लिया और एल आई लिक्विड अमोनिया या एन ए लिक्विड अमोनिया ले लिया तो क्या बनता है, देखो इस वाले में ट्रांस बनेगा, उधर सिस बनेगा, तो पाई बॉन्ड ब्रेक करो एच एच से, तो इधर जो अल्कीन बनती थी अगर वो जीआई एग्जिबिट करेगा तो वो क्या बोलेंगे उसको, सिस, और ये जीआई एग्जिबिट कर रहा है क्योंकि एक ही कार्बन पर दोनों ग्रुप बेटा डिफरेंट है। यस, इधर ब्रेक करोगे एच एच एंटी में लगा दोगे तो R C H double bond C H R dash, इसका नाम क्या है, ट्रांस है। अगर जीआई एग्जिबिट होगा तो ट्रांस, क्योंकि आर आर डैश अपोजिट लगे, एच एच अपोजिट लगे। तो ये अल्कीन चैप्टर में पढ़ी थी, ये अल्केन चैप्टर में पढ़ी थी। क्लियर? ठीक है, एक बार फिर से मैंने रिवाइज करा दी, नोट कर लो, आगे बढ़ रहा हूं। अगला है एडिशन ऑफ हेलोजन, ये कॉमन रिएक्शन है, अल्कीन में भी आपने पढ़ी थी, अल्काइन में पढ़ लो। यहां पर क्या होगा, दो मोल आ जाएंगे, देखो कोई दिक्कत नहीं, देखो R C triple bond C R dash ऐसा लिखा है, और इसकी रिएक्शन मैं करा रहा हूं X two C C L four या सी एल टू या B R two C C L four ले लो। तो क्या करोगे बेटा, पाई बॉन्ड ब्रेक करोगे, क्या करना है, पाई बॉन्ड ब्रेक करना है किससे, हेलोजन से। पाई बॉन्ड ब्रेक करो, इसको एक्स दे दो, इसको एक्स दे दो, दूसरा पाई ब्रेक करो, इसको एक्स और इसको एक्स, तो होगा क्या, दोनों पाई टूट जाएंगे और चार हेलोजन आ जाएंगे, दोनों पाई टूट जाएंगे और चार हेलोजन आ जाएंगे, जिसको मैं बोलूंगा क्या, टेट्रा हेलाइड। ठीक है, तो अगर अल्काइन है तो X2 यहां पर ऑटोमेटिकली कितने मोल यूज करने हैं आपको, दो मोल यूज करने हैं, तो टेट्रा हेलाइड बन जाएगा। बिल्कुल सिंपल सी रिएक्शन है, पाई बॉन्ड ब्रेक कर दो, जैसे आपका कौन सी रिएक्शन थी, अल्कीन में आपने हेलोजिनेशन किया था, वैसे अल्काइन में, बस यहां दो बार रिएक्शन हो जाएगी, सिंपल सा है, है ना। क्लियर, क्लियर है ना। चलो एक क्वेश्चन भी कर ही लेते हैं, यहां पे जगह है तो। सवाल कुछ ऐसा कह रहा है आपसे, C triple bond C C H three. देखना इसकी रिएक्शन करा दो जरा B R two C C L four के साथ, बनाओ क्या बनेगा, बना लो, बहुत आसान है। पाई बॉन्ड ब्रेक कर देना बेटा, किससे, एच एच से। तो ये दोनों पाई ब्रेक होंगे एच, सॉरी एच एच नहीं, क्या बोल रहा हूं मैं भी, एच एच नहीं, बी आर बी आर से है ना, दोनों पाई ब्रेक होंगे बी आर बी आर से, ठीक है। वैसे होता तो एंटी एडिशन है, लेकिन जरूरत ही नहीं पड़ेगी यहां पे, क्योंकि अल्केन बन जाएगा ना, तो उसमें क्या सिन और क्या एंटी, क्योंकि सारे चारों ही हेलोजन है ना। तो ऐसा दिखेगा C B R B R C Bihar Bihar, ठीक है, ऐसा है सी एच थ्री। देखो दोनों पाई ब्रेक हो जाएंगे बी आर बी आर से, ठीक, बहुत आसान, नोट कर लो इसको पॉज करके। आगे बढ़ते हैं, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड, ये थोड़ी अच्छी रिएक्शन है ना, ध्यान से देखना इसमें। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड ध्यान से देखेंगे, R C triple bond C H ऐसा लिखा है, ठीक। इसकी रिएक्शन हाइड्रोजन हैलाइड से करा रहे हो, तो मैंने मान लो एच एक्स के साथ रिएक्शन कराई, किसके साथ, एच एक्स के साथ, तो कैसा काम होगा ध्यान से देखना। ये एच एक्स वाली रिएक्शन में हम क्या करते हैं ध्यान से देखना, पहले एच प्लस आएगा, पहले H प्लस आएगा, मैं इसको मैकेनिज्म से सॉल्व करके बता रहा हूं, फिर डायरेक्ट मेथड बता दूंगा, है ना। ये रिएक्शन आप अल्कीन में पढ़ चुके हो, है ना। एच एक्स क्या करेगा, H प्लस देगा। अब ये अल्काइन में बॉन्ड ब्रेकिंग होगी, कैसे तोड़ोगे, अगर आर वाला तुम्हारा, अगर ये आर वाला प्लस आई है, ठीक है, आर वाला प्लस आई है तो ये बॉन्ड टूटेगा, ये माइनस और ये क्या आएगा प्लस, ऐसा दिखेगा। H प्लस किससे जुड़ेगा, इससे, तो ऐसा दिखेगा R C plus double C H और एक और एच आ गया सी एच टू, ऐसा दिखेगा कार्बोकेटाइन। अब ये कार्बोकेटाइन में रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं है, क्यों, डबल बॉन्डेड पर ही कार्बोकेटाइन है, ठीक, ध्यान रखना। तो नो रीअरेंजमेंट, नो री अरेंजमेंट, समझना बात को। रीअरेंजमेंट तो बेटा होगा ही नहीं, क्यों, डबल बॉन्ड पर प्लस है। अब देखना जरा, ऐसा देखो, अब इसी से एक्स माइनस जुड़ जाएगा, किससे, इससे, कैसा दिखेगा, R C X double C H two, clear. अब इसकी रिएक्शन एक बार और होगी, अब इसकी रिएक्शन एक बार और होगी, एक बार और होगी तो एक बार और H प्लस आएगा, पाई बॉन्ड को तोड़ेगा, और ये पाई बॉन्ड बेटा मैं ऐसे ब्रेक कर रहा हूं, यहां माइनस यहां प्लस, ऐसा क्यों कर रहा हूं ध्यान से देखते जाओ, जाना नहीं कहीं, इधर देखो, आर सी एक्स यहां क्या है प्लस और सिंगल हो जाएगा, यहां क्या आ जाएगा सी एच थ्री। अब ऐसा ही क्यों तोड़ा, ऐसा ही क्यों तोड़ा, क्योंकि यहां हेलोजन के पास लोन पेयर है और इसके पास कार्बोकेटायन है, एडजेसेंट पर लोन पेयर वाला element BBS, back bonding stability, तो इसमें क्या है बीबी है।
बीबीएस मतलब बैक बॉन्डिंग स्टेबिलिटी है। अब ये कार्बोकेटाइन कहीं जाएगा नहीं, रीअरेंज नहीं होगा, ध्यान रखना। तो यहां भी नो रीअरेंजमेंट, तो दोनों ही जगह रीअरेंजमेंट नहीं होता, दोनों ही जगह रीअरेंजमेंट नहीं होता। तो इससे क्या जोड़ दोगे फाइनली आप, इससे क्या जोड़ दोगे, एक्स जोड़ दोगे, तो ऐसा दिखेगा आर सी एक्स एक्स और सी एच थ्री। तो ये क्या बन गया, जेमिनल डाईहेलाइड बन गया। क्या, जेमिनल डाईहेलाइड। एक ही कार्बन पर दो हेलोजन चिपके हुए हैं, यस। तो क्या बन गया ये, जेमिनल डाईहेलाइड बन गया बेटा। क्लियर। अब आप जरा मैकेनिज्म से देखो, ना तो यहां रीअरेंजमेंट होना है ना यहां रीअरेंजमेंट होना है। यहां रीअरेंजमेंट क्यों नहीं होना, क्योंकि डबल बॉन्ड पर प्लस है। यहां रीअरेंजमेंट क्यों नहीं होना, क्योंकि ऑलरेडी बैक बॉन्डिंग है। तो जब रीअरेंजमेंट होना ही नहीं है तो डायरेक्ट ही कर लो ना फिर। ये तो मैंने मैकेनिज्म से समझा दिया कि ऐसा होता है। डायरेक्ट कैसे करोगे, पहले इसको नोट करो, फिर मैं डायरेक्ट मेथड बताता हूं इसका, बहुत आसान है। ठीक है, समझे बात को। अब देखो जरा, इसी का ही डायरेक्ट मेथड मैं आपको बताने जा रहा हूं, ध्यान से देखना। इसी का डायरेक्ट मेथड डीएम, देखो R C triple bond C H ऐसा था, इसकी रिएक्शन दो मोल एच एक्स से करवा रहे हो, ठीक। अब ये जो आर वाला है, ये जो आर वाला है, ये क्या था तुम्हारा, आर वाला क्या था, प्लस आई था, ठीक है। अगर आर वाला तुम्हारा प्लस आई है तो ये बॉन्ड ऐसे तोड़ो, यहां माइनस और यहां प्लस, ठीक। दो बार दे दो, इस माइनस को यहां से दो एच प्लस और इस सी प्लस को दो एक्स माइनस, डायरेक्ट दे दो, कोई दिक्कत नहीं, रीअरेंजमेंट तो होनी नहीं। तो आर सी, इसके पास दो हेलोजन आ जाएंगे, दो बार रिएक्शन करा दो ना, और इसके पास दो एच आ जाएंगे। देखो डायरेक्ट कर लिया करो, बिल्कुल डायरेक्ट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन करवाता हूं आपको, देखो C H three C triple bond C H, कोई रीअरेंजमेंट तो होना ही नहीं है इसमें। दो मोल एच बी आर, चलो बताओ दो मोल एच बी आर क्या होगा, ये दिख रहा है C H three plus I है, ये क्या है आपका प्लस आई, तो इलेक्ट्रॉन देगा, ये ऐसे टूटेगा, यहां माइनस यहां प्लस, दो बार कर दो, इस प्लस को दो बार बी आर नेगेटिव दे दो और इस माइनस को दो बार एच प्लस दे दो, तो ऐसा दिखेगा C H three C B R B R और सी एच थ्री, ऐसा दिखेगा। देखो इस एच को यहां से दो एच और मिल जाएंगे। क्लियर है मामला एकदम, ठीक। एक सवाल और हो जाए बढ़िया सा, चलो एक और क्वेश्चन करवाता हूं मैं, नोट करो।
एक सवाल और आ रहा है आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा, बहुत बढ़िया सवाल है ये, ठीक। ये सवाल मुझे काफी पसंद है, अच्छा सवाल है इसलिए तो इसलिए हम यहां पर लिख देते हैं क्या, पंकज सर स्पेशल। ध्यान से करना क्वेश्चन बेटा, है ना, ये करना आपको ही है। देखो सवाल कुछ ऐसा कह रहा है, C H three C triple bond C H, इसकी रिएक्शन पहले डी सी एल से कराओ, ए बनेगा, फिर इसकी रिएक्शन डी आई से कराओ, कराओ कराओ, बहुत आसान है। मैंने आपको अभी पीछे सिखाया दो बार रिएक्शन करानी है, यहां भी दो बार करा दो, पहले डीसीएल से करा दो फिर डीआई से करा दो, ठीक। तो स्टेप बाय स्टेप चल लो। क्या ये क्या है बेटा, C H three plus I है, इलेक्ट्रॉन इधर देगा, इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग यहां होनी चाहिए, यहां माइनस यहां प्लस, यहां डी प्लस और सी एल माइनस, ठीक। डी प्लस इसको दे दो, सी एल इसको दे दो, तो ए क्या बनेगा, सी एच थ्री सी, बताना देखो इस वाले प्लस से सी एल माइनस जुड़ जाएगा, ठीक, यहां डबल आ जाएगा और इससे डी जुड़ जाएगा, तो सी एच डी ऐसा दिखेगा, ठीक है। ये तो तुम्हारा ये वाला ए हो गया। अब दोबारा रिएक्शन कराओगे बी बनाने के लिए, तो ये बॉन्ड तोड़ो, ये माइनस ये प्लस दे दो, क्यों, यहां से बैक बॉन्डिंग मिलेगी इसके लोन पेयर की, है ना। तो इसी पर ही क्या जोड़ दोगे, आई जोड़ दोगे, तो ऐसा दिखेगा C H three C C L, यहां आई और यहां सी एच और डी टू आ जाएगा। देखो भाई तुम्हें दो बार रिएक्शन करानी है यार, दो बार रिएक्शन करानी है, पहले डीसीएल से और फिर किससे करानी है, डीआई से। पहले जब तुम डीसीएल से इसकी रिएक्शन कराओगे तो क्या करोगे, पाई बॉन्ड तोड़ दोगे ना डी, डी और सीएल से, सीएल कहां देना, यहां पर देना। लेकिन जब दोबारा रिएक्शन कराओगे तो दोबारा रिएक्शन कराने के लिए कार्बोकेटाइन लोन पेयर से स्टेबल कर देता है इसको, तो दोबारा भी वहीं रिएक्शन होनी है। तो जो तुम दो मोल दो मोल पीछे खेल रहे थे ना, अलग अलग मोल से भी खिला सकते हैं आपको, खेल लोगे, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ऐसा आ जाएगा आंसर। क्लियर, आगे बढ़े। चलो भाई अगली रिएक्शन है एडिशन ऑफ वाटर, ठीक है, एडिशन ऑफ वाटर, इस रिएक्शन का नाम है कुचेरोव रिएक्शन। क्या नाम है इसका, कुचेरोव रिएक्शन। यहां पर जो रिएजेंट होता है, क्या यहां पर जो रिएजेंट होता है बेटा, रिएजेंट वो होता है डाइल्यूट मीडियम में H2SO4 plus dilute HgSO4। कभी कभी बुक्स में ऐसा भी लिखा रहता है एक से दो परसेंट HgSO4, मतलब कैटलिस्ट के तौर पे काम करता है। अगर ये नहीं लिखा होगा तो बेटा ऐसा लिख देंगे Hg2 plus water, तब भी यही काम आपको करना है, ठीक है। तो अल्काइन में आपको क्या करना है, एडिशन ऑफ वाटर इस तरीके से करना है। जैसे आप अल्कीन में करते थे वैसा ही अल्काइन में, बस यहां पर कैटलिस्ट की जरूरत पड़ती है। वहां पर हमारे पास सिर्फ डाइल्यूट H2SO4, यहां पर HgSO4 में Hg2 plus काम करता है, ठीक। ध्यान से देखना कैसे करेंगे।
R C triple bond C H, ठीक है। 333 केल्विन पर यह रिएक्शन होती है, ऐसे लिखा होगा H G two plus water, या वो रिएजेंट भी दे सकते हैं, ठीक। भावनाओं को समझो, है ना, ये भी दे सकते हैं, ये भी दे सकते हैं। अब देखना जरा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ठीक, ये बॉन्ड ब्रेक होगा ऐसे, ये माइनस ये प्लस, ठीक है। एक्चुअल पॉजिटिव एक्चुअल नेगेटिव नहीं, बस मैं बॉन्ड ब्रेकिंग से सिखा रहा हूं आपको, है ना। वाटर क्या देगा, H प्लस और OH माइनस, डायरेक्ट मेथड बता रहा हूं आपको सीधे, ठीक है। तो इस C प्लस को देखो, ये स्टेबल है ना, सेकेंडरी है, इस C प्लस से क्या जुड़ जाएगा, OH, और इस नेगेटिव से H, तो आ जाएगा ऐसा R C, यहां क्या आ जाएगा OH डबल, यहां क्या आ जाएगा H, ऐसा जुड़ जाएगा। बस एक बार ही रिएक्शन करानी है, बस एक बार, ठीक। अब ये क्या बन गया बेटा, इनॉल। ध्यान से देखो, ये सी डबल सी क्या है, ईन, और ये क्या है, ऑल। ईन प्लस ऑल को क्या बोलोगे, इनॉल। तो ये क्या बन गया बेटा, इनॉल बन गया। इनॉल कम स्टेबल होता है, कीटो ज्यादा स्टेबल होता है, तो इसको टॉटोमराइज करा दो। ये बड़ा एरो बना दिया आगे वाला कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी कंपेरिजन टू बैकवर्ड। अब इनॉल का कीटो बनाना है, क्या करोगे, ये वाला H इसको दे दो और ये पाई बॉन्ड यहां शिफ्ट कर दो, तो आ जाएगा आर सी डबल ओ और यहां क्या आ जाएगा सी एच थ्री। तो क्या बन गया, कीटो फॉर्म बन गया। तो यूजुअली इसमें कीटोन बनते हैं, ठीक है, मतलब कार्बोनाइल बनते हैं, एल्डिहाइड भी बन सकता है ना, कार्बोनाइल बोलो आप। तो अल्काइन का जब पानी के साथ रिएक्शन, तो एक बार ही रिएक्शन कराना और उसको टॉटोमराइज करा देना, एक बार रिएक्शन करा के टॉटोमराइज करा देना, एक बार रिएक्शन करा के टॉटोमराइज करा देना बेटा। यस यू आर राइट, सही जा रहे हो, ठीक। तो ये है कुछ हीरो रिएक्शन। सवाल कर लेते हैं इसके तो आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। चलो भाई, अब मैं इसके क्वेश्चन आपको करवा रहा हूं। नोट्स भी आप अपने प्रॉपर बनाते जाओ। देखो नोट्स बढ़िया होंगे तो सब बढ़िया होगा, पहले ही बता चुका हूं मैं। नोट्स अच्छे बनाओ, आपके बच्चे आपसे बहुत खुश रहने वाले हैं आगे आने वाले समय में, ठीक। तो सवाल ऐसा कह रहा है, ये कैसा कह रहा है, C H three C triple bond C H, बताओ जरा। H G two plus water क्या करेगा, बॉन्ड ब्रेक करेगा और क्या करेगा, रिएक्शन करेगा। <laughs> देखो ये माइनस ये प्लस स्टेबल होगा ना यहाँ, और वाटर क्या देता है, H प्लस और OH माइनस। एक बार ही रिएक्शन करानी है, तो सी एच थ्री सी यहां क्या आ जाएगा बेटा, OH डबल बॉन्ड, यहां क्या आ जाएगा सी एच टू। अब इसके बाद, अब इसके बाद इसका इनॉल से कीटो बन जाएगा, ठीक है। H यहां शिफ्ट, पाई यहां शिफ्ट, तो क्या बन गया ये C H three C double bond O C H three. कैसीटोन, कैसीटोन, एसीटोन नाम है इसका, है ना, क्या नाम है, एसीटोन, ठीक है। एक और हो जाए, अगला सवाल देखो, PH C triple bond C C H three, ऐसा है, ठीक है। देखना जरा, H G two plus water, water क्या देगा, एच प्लस और OH माइनस। यहां कैसे तोड़ोगे, ऐसे तोड़ना, ये माइनस यहां प्लस, पीएच लगाए ना पास में, तो क्रॉस में जोड़ दो जरा, प्लस को माइनस से, माइनस को प्लस से, तो सी प्लस को बेटा OH मिलेगा और इसको क्या मिलेगा, H मिलेगा, ऐसा दिखेगा इस तरीके से, सही है। अब क्या करोगे, इसका कीटो फॉर्म बना दोगे, ठीक। ये H यहां जाएगा और ये पाई यहां आएगा, तो PH C double bond O CH2 और यहां क्या आएगा, CH3, क्या बन गया, कीटोन, ठीक है। तो ये कहानी है, इस तरीके से क्वेश्चन करना बहुत आसान है। पाइप मैंने करके क्वेश्चन में करके क्यों बताता हूं आपको भाई, मैं ढेर सारे सवाल इसलिए करवाता हूं ताकि आप समझ जाओ आपको कैसे अप्लाई करना है। ऐसा नहीं कि सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ाई जाएगी यहां पर, सवाल के साथ में कॉन्सेप्ट सिखाएंगे। मतलब जितना कॉन्सेप्ट के लिए क्वेश्चन चाहिए उतने क्वेश्चन आपको करवाए जाते हैं, आपको तो पता ही है अपनी स्टाइल है ना, ऐसा है, ठीक। तो ये हो गया भाई साहब एडिशन ऑफ वाटर। आगे चलते हैं, साइक्लिक पॉलीमराइजेशन, ठीक है, जिसको साइक्लिक कपलिंग भी बोलते हैं, है ना, कपलिंग कपलिंग साइक्लिक कपलिंग। देखो जरा क्या होता है, ध्यान से देखना। तीन मोल एसिटिलीन, ध्यान से देखना, तीन मोल एसिटिलीन को डाल देते हैं रेड हॉट ट्यूब में। किसमें? रेड हॉट ट्यूब, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है आर एच टी लिखा रहता है। एक्चुअल में ये रेड हॉट ट्यूब कोई अलग ट्यूब नहीं होती, आयरन की ही ट्यूब होती है। 873 केल्विन टेम्परेचर पर ये कराई जाती कपलिंग, एफई ट्यूब होती है ना। क्या करना है, इसके तीन मोल से क्या बना देना बेटा, बेंजीन, ठीक है। अब ये कैसे फॉर्म होता होगा वो समझ लेते हैं, तरीका उसका देखो। अगर मैं ऐसा लिख लूं इसको, देखो C H triple C H C H triple C H और C H triple C H. अब देखना जरा, बॉन्ड ब्रेक कर दें, ठीक है, ध्यान से देखो। इस बॉन्ड को अगर मैं ऐसे ब्रेक करता हूं तो यहां माइनस यहां प्लस, तो इसको मुझे ऐसे ब्रेक करना होगा, यहां माइनस यहां प्लस। अब यहां माइनस है तो मुझे ऐसे ब्रेक करना होगा, यहां प्लस और यहां माइनस। एरो के हेड पे नेगेटिव, टेल पर पॉजिटिव। अब क्या करोगे बेटा, ध्यान से देखो, इस वाले को इससे जोड़ दोगे, इस वाले को इससे जोड़ दोगे और इस वाले को इससे जोड़ दोगे, और अल्टरनेट डबल हो जाएंगे, क्यों बॉन्ड तोड़ना है ना, ठीक है। तो आपको कैसा दिखेगा, आपको कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा, देखो बेंजीन ही है ना ये। ये बॉन्ड तोड़ दिया आपने तो यहाँ माइनस यहाँ प्लस आया, ये इससे जोड़ दिया तो यहाँ सिंगल, ये डबल, फिर ये डबल, फिर ये सिंगल, फिर ये डबल, फिर ये सिंगल, अल्टरनेट ऐसा चलता रहेगा, बेंजीन बन जाएगी। सिंपल सा है। तो तीन मोल की कपलिंग होती है रेड हॉट ट्यूब या आयरन की ट्यूब में 873 केल्विन टेम्परेचर पर, तो क्या बनता है? बेंजीन बनता है। ठीक, अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, अगर मान लो प्रोपाइन ले लिया, ध्यान से देखना, अगर मैंने प्रोपाइन ले लिया, ऐसा ले लिया, तो बताओ क्या बनेगा? बोलो, ट्राई करो जरा एक बार। देखो ट्राई करोगे साथ साथ तो आपको भी अच्छा लगेगा और हमें भी अच्छा लगेगा। बना लोगे, आंसर अभी लिखूँगा, सही आएगा तो दिल से अलग ही खुशी होती है ना। ठीक, बनाओ जरा इसका, बनाओ बनाओ, क्या आएगा? प्रोपाइन। ठीक है, अब देखो जरा, अगर बना लिया होगा तो आंसर चेक कर लेना। देखो मुझे क्या करना है यहां पर, यहां पर मुझे प्रोपाइन करना है, ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूं, ये एच हटा रहा हूं। ठीक, यहां मैं ऐसे लिख सकता हूं, एच हटाकर मिथाइल लगा सकता हूं। देखो ये एच हटाकर मिथाइल लगा दिया, कितने मोल? तीन मोल। एच हटाकर मिथाइल लगा दिया। अब देखना जरा, यहां पर आप क्या करोगे, एच हटाकर मिथाइल लगाओगे तो बॉन्ड ऐसे तोड़ोगे, ऐसे टूटा, तो ये वाला एच हटा के यहां से ये एच हटा दो और यहां क्या लगा दो, यहां क्या लगा दो, मिथाइल। एम ही लिख सकता हूं मैं भाई, प्रोपाइन पे जाना है ना, तो इथाइन का एक एच हटा के मिथाइल लगा दो। ठीक है, अब देखो जरा, ऐसा दिखेगा। ठीक, यहां भी एम ही लिख दूं, अच्छा लगेगा। देखो ऐसा। तो बेटा आपने क्या किया, आपने एच हटाकर मिथाइल लगा दिया। ठीक है, आपने एच हटाकर मिथाइल लगा दिया, मतलब अल्टरनेट मिथाइल आ जाएँगे। देखो अल्टरनेट मिथाइल आ जाएँगे, इधर मिथाइल है, इधर मिथाइल है, इधर मिथाइल है, अल्टरनेट है। तो अल्टरनेट मिथाइल लगाओगे तो ऐसा दिखेगा, इधर मिथाइल अल्टरनेट लगा दो, इधर और इधर। तो ये क्या बन गया बेटा, ये बन गया, इसका नाम है मैसिटिलीन, इसका नाम है मैसिटिलीन। एसिटिलीन तो आपका होता है C H triple one C H, ये मैसिटिलीन है। One three five trimethyl benzene is called mesitylene. Clear? अब मुझे एक बात बताओ, अगर मैं एक एच ये वाला हटाकर यहां पर मिथाइल लगा दूँ तो, ये वाला एच भी हटा के मिथाइल लगा दूँ तो इधर भी, इधर भी और इधर भी मिथाइल आ जाएगा। इसका मतलब one two three four five six hexa methyl benzene बन जाएगा। कोई कॉमन नेम उसका नहीं है, आप ऐसे ही आईयूपीएसी याद रख सकते हो। भावनाओं को समझ गए क्या है यहाँ पर? अगर मैंने यहाँ मिथाइल लगाया तो मेसिटिलीन बना, अगर मैंने ये एच हटा के मिथाइल लगा दिया तो one two three four five six hexa methyl benzene बन जाएगा। ठीक है, क्लियर है मामला? चलो भाई समझ गया मेरे ख्याल से आप साइक्लिक कपलिंग। बाकी इसमें एक लीनियर कपलिंग भी होती है, वो पॉलीमर वाले चैप्टर में पढ़ोगे। इतनी रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, आप इतनी कवर कर लेना, है ना। चलो भाई आपको प्रैक्टिस हो जाए, प्रैक्टिस होगी तभी अच्छा लगेगा आपको। ट्राई करेंगे मेरे साथ। C H three C O H, क्या नाम है इसका? एसिटिक एसिड। इससे क्या बनाना है? बेंजीन बनानी है। बनाओ जरा। C H three C O H से बेंजीन बनानी है, कैसे बनेगा? आपको इतना तो कंफर्म है, अभी पूरे के पूरे चैप्टर में हमने जो पढ़ा है उसमें क्या है, बेंजीन एक ही जगह बना रहे हो। एसिटिलीन की रेड हॉट ट्यूब करा दो। अब एसिटिलीन कैसे बनाओगे वो सोच लो। इससे एसिटिलीन बनाना है, इससे एसिटिलीन बनाना है, कैसे करोगे? तो ये कुछ प्रोसेस, ये रिएक्शंस आपको अब याद होनी चाहिए, तभी आप दिमाग में ला सकते हो। और प्रैक्टिस से ही इस टाइप के क्वेश्चन अच्छे होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन से ही आपकी ऑर्गेनिक अच्छी होगी। एक ये वाले क्वेश्चन होगा और एक सीक्वेंस वाले क्वेश्चन हो गए। रिएजेंट और उसका फंक्शन याद होगा तो सीक्वेंस वाले क्वेश्चन आसानी से बन जाएंगे, और अगर आपको रिएक्शंस याद हो गई तो आप फिर ये वाले क्वेश्चन बना सकते हो। मैं आपको बताता हूं क्या पाथ है। देखो इसकी रिएक्शन बेटा सबसे पहले हम करा रहे हैं, इसकी रिएक्शन, इसको पहले बेस के साथ ट्रीट कर दो, एक्वस NaOH के साथ ट्रीट कर दो ताकि सॉल्ट बन जाए, ताकि हम उसका सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन करा सकते हैं, या इसी का डायरेक्ट सोडा लाइम करा दो तब भी सही है, ठीक है। एनसीईआरटी में ये दे रखा है इसलिए मैं ये वाली रिएक्शन लिख देता हूं। आप सीधे डायरेक्ट सोडा लाइम करवा सकते हो, कोई समस्या नहीं है, है ना। अब कराओ soda lime, soda lime decarboxylation, क्या बनेगा? CO Na हटकर क्या आ जाता है? H आ जाता है। तो इसको मैं कंबाइन क्या लिख सकता हूं? CH4 लिख सकता हूं ना भाई। CO Na हटकर क्या आ जाता है? H आ जाता है ना। तो मैं कंबाइन फॉर्म में क्या लिख सकता हूं? CH4 लिख सकता हूं, सही बात है। तो CO Na हटाया, H लगाया, मीथेन बना। अब देखना जरा, मीथेन का करा दो क्लोरीनेशन या ब्रोमिनेशन, ठीक है, Cl2 sunlight, तो क्या बना? CH3Cl बना। अब इसकी करा दो वुर्ट्ज रिएक्शन, ठीक, इसकी करा दो Na dry ether. Wurtz reaction कराओगे तो क्या बनेगा? ये बॉन्ड ब्रेक होगा, रेडिकल रेडिकल, और ऐसा ही रेडिकल अपने ही रेडिकल से कंबाइन हो जाएगा, तो CH3 CH3 आ जाएगा, ठीक। अब इसकी रिएक्शन फिर से हेलोजिनेशन करा दो, चलो पहले क्लोरिनेशन करा या ब्रोमिनेशन भी करा लेते हैं, रिवीजन हो जाएगा इसका भी। H हटाकर Br लगाना है, H हटाकर Br लगाना है, तो CH3 CH2Br आ जाएगा। देखो H हटाया, Br लगाया। अब इससे तुम अल्कीन बना लो, इससे तुम अल्कीन बना लो, एल्कोहलिक KOH, ठीक। इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, बीटा से H और अल्फा से हेलोजन निकल गया, ये आ गया, ठीक। इसका आप करा दो Br2CCl4, क्या Br2CCl4, di halogen आ जाएगा, CH2Br, ठीक है, और CH2Br ऐसा आ जाएगा। अब इसके बाद इसका तुम करा दो Alcoholic KOH followed by NaNH2, ठीक, तो क्या बन जाएगा? एसिटिलीन बन जाएगा ना, H B R, H B R निकल जाता है, और एसिटिलीन का रेड हॉट ट्यूब करा दो, आंसर आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आपको चलना है। यह आपको एक बार में डायरेक्ट आपको ऐसे नहीं आएगा दिमाग में, धीमे धीमे रिएक्शन से याद होंगी तो दिमाग में आता जाएगा। ठीक, तो इस तरीके से अब, अब आप रिएक्शन देख लो सारी क्या क्या चल रही है। पहले मैंने NaOH से करा, ये बना सोडा लाइम, आप डायरेक्ट भी सोडा लाइम करवा सकते हो। Methane, Cl2 sunlight, methyl chloride, Na dry ether, ethane, bromination करवा दो तो ब्रोमो इथेन, एल्कोहलिक के वजह से ethene, Br2 CCl करा दो तो वन टू डाइब्रोमो विसिनल डाइहेलाइड बन गया, alcoholic KOH followed by NH2 acetylene बन गया और उसका रेड हॉट ट्यूब से बेंजीन बन गया। समझ गए बात को कैसे किया? एक और हो जाए मजा आ जाएगा। चलो अब मैं आपको सीक्वेंस वाला क्वेश्चन देता हूं, उसकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक, इसको नोट कर लो पहले आप अच्छे से, क्लियर है ना? चलो भाई अब मैं आपको एक सवाल करवाता हूं जिसका नाम है, क्या नाम है इसका? सीक्वेंस वाले सवाल, पंकज सर स्पेशल। ठीक, चलो भाई ध्यान से देखना जरा क्या हो रहा है यहां पर। सीओ इसमें डाल दिया कोक, ए बना, ए में डाल दिया पानी, बी बना, बी में डाल दिया, बी को डाल दिया रेड हॉट ट्यूब में, सी बना, और यहां लिख रहा हूं मैं सॉल्ट, कौन सा? Sodium salt, sodium salt D, जिसका सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन कराया है। ठीक है, जिसका सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन कराया है, और इसकी रिएक्शन किसकी, बी की रिएक्शन हो रही है वन इक्विवेलेंट सोडियम के साथ, वन इक्विवेलेंट मतलब एक बार रिएक्शन करानी है। ठीक है, सी डी यहां आ गया ई, और ई की रिएक्शन करा रहा हूं मैं, ई की रिएक्शन करा रहा हूं मैं किसके साथ, या चलो ई बना दो बस इतना कर दो, वन इक्विवेलेंट Na के साथ। चलो करोगे ट्राई, मजा आ जाएगा, करो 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 ट्राई करो, मजा आएगा एकदम झमाझम, आंसर आ जाएगा, दिल खुश हो जाता है एकदम। <laughs> नहीं चलो सीओ की रिएक्शन बेटा कोक के साथ करानी है। ए क्या बनेगा, ए क्या बनेगा, सीओ कोक सीएसी2, ठीक है, वाटर के साथ बी क्या बनेगा, एसिटिलीन, और एसिटिलीन की वन इक्विवेलेंट सिर्फ एक बार करानी है तो एक ही एक्टिव एच निकालना, तो C H triple bond C minus Na plus, ऐसा दिखेगा। और रेड हॉट ट्यूब में ये क्या देता है? बेंजीन देता है, सही है, बेंजीन देता है। और NaOHCO की सोडियम सॉल्ट के साथ, सोडियम सॉल्ट के साथ इसकी रिएक्शन ये बनना है, तो बेंजीन मुझे बनाना है। उल्टा चलो, अब आपसे उल्टा पूछ लिया, उल्टा पूछ लिया तो सॉल्ट बेटा ऐसा होना चाहिए P H C O O N A, क्यों? तभी तो आप ये हटाकर H लगाओगे, पी एच एच मतलब बेंजीन ही तो होता है, उल्टा चलना है, मतलब बेंजीन में से H हटाकर सी ओ एन ए लगा दो। आप सीधे जाते हो तो क्या करते हो, सी ओ एन ए हटाकर H लगाते हो, उल्टा आना है तो H हटाकर सी ओ एन ए लगा दो, ठीक है। तो ये बनेगा सोडियम बेंजोएट, जो सॉल्ट होगा उसका नाम क्या है? सोडियम बेंजोएट, ठीक है, ये नाम है इसका। क्लियर एकदम मामला, समझ गए बात को? चलो भाई एक सवाल और करेंगे। अगला सवाल आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, ये देखना ध्यान से, है ना। हम्म, हम्म, ये था आपका पहले नंबर का, अब आया आपके पास दूसरे नंबर का। सेकंड क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे, एकदम झमाझम। देखो आपको रिएक्शन करानी है बेंजीन की, सॉरी बेंजीन नहीं, प्रोपीन की B R two C C L four, A बनेगा, इससे फिर alcoholic K O H followed by N A N H two, B बनेगा, और बी की रेड हॉट ट्यूब सी बनेगा, ठीक, ध्यान से देखते जाना, alcoholic H followed by N A N H two. हम्म, इसमें ब्यूटीन ले लो, प्रोपीन नहीं ब्यूटीन लो, और अच्छा हो जाएगा सवाल, ब्यूटीन लो। तो ए बना, फिर बी बना, फिर सी बना, और बी की रिएक्शन आपको करानी है, बी की रिएक्शन आपको करानी है डीसीएल के साथ, टू इक्विवेलेंट, डी बनेगा, और बी की ही रिएक्शन आपको करानी है H G two plus water के साथ, तो ई बनेगा, ठीक, H G two plus water के साथ ई बनेगा। और एक और करानी इसकी, इसकी रिएक्शन करानी है आपको, हम्म, एल आई लिक्विड अमोनिया, ठीक, A B C D E F ये बनेगा, और एफ का कराना बेटा O three C C L four in presence of water, तो टू मोल जी बनेगा, ठीक है, मजा आ जाएगा आपको, करो जरा ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो, क्वेश्चन करोगे मजा आएगा एकदम झमाझम। चलें फिर करें स्टार्ट, पॉज कर लो, ट्राई करो और वापस आ जाओ, कहीं निकल मत जाना, इधर ही पढ़ना है ना। <laughs> चलो पॉज करो, हो गया, चलो भाई अब देखो B R two C C L four क्या करेगा, ये पाई बॉन्ड ब्रेक कर देगा बेटा, किससे, बी आर बी आर से, ठीक है, तो ए बन जाएगा आपका टू थ्री डाइब्रोमो ब्यूटेन, ठीक है। Alcoholic Q H followed by N H two क्या करेगा, यहां से बी आर उठाएगा, ये अल्फा ये बीटा यहां से एच उठा लेगा, और यहां से बी आर उठाएगा तो ये अल्फा ये बीटा यहां से एच उठा लेगा, मतलब ये बन जाएगा आपका टू ब्यूटाइन, ठीक है, इस तरीके से। रेड हॉट ट्यूब में क्या करेगा, अभी मैंने बताया था पीछे आपको, रेड हॉट ट्यूब वाली रिएक्शन जो थी मैंने क्या बताई थी, कहां गई रेड हॉट ट्यूब वाली रिएक्शन में मैंने बोला था कि अगर ये वाला एच भी निकाल लें, यहां मिथाइल लगा दें तो टू ब्यूटाइन हो जाएगा ना, तो सभी जगह मिथाइल आ जाएगा, तो one two three four five six hexa methyl benzene. देखो तो सी वाला क्या बन जाएगा आपका, कपलिंग तो देखो इतने पार्ट से होनी है, इस कार्बन और इस कार्बन की कपलिंग हो जाएगी और बाकी हर जगह मिथाइल आ जाएगा ऐसा, ठीक। अब इसकी रिएक्शन डीसीएल से करानी, दो इक्विवेलेंट, ट्रिपल बॉन्ड ये है, पाई बॉन्ड ब्रेक करो, दो बार रिएक्शन कराओ, कोई रीअरेंजमेंट इसमें नहीं होता। अब ये सिमेट्रिकल अल्काइन है तो आप रिएक्शन करा के कैसे भी लिख सकते हो। आपने अगर इस दोनों, इस वाले कार्बन को दोनों डी दे दिए तो दूसरे वाले कार्बन को दोनों क्या दे देना बेटा, सीएल दे देना, सही है ना, डी प्लस और सीएल माइनस से टूटेगा। अब ये सिमेट्रिकल है, कैसे भी तोड़ लो, तो अगर मैं इस वाले को दोनों डी दे रहा हूं तो इस वाले को दोनों सीएल आ जाएंगे, सिंपल है ना। हम्म। एल आई लिक्विड अमोनिया ये क्या करेगा, अल्काइन क्या है, ये टू ब्यूटाइन है, एल आई लिक्विड अमोनिया क्या करता है, ट्रांस बनाता है, क्या बनाता है, ट्रांस, तो ये बना लेगा, ये क्या बना लेगा, ट्रांस टू ब्यूटीन, क्या बना लेगा, ट्रांस टू ब्यूटीन, ऐसा दिखेगा, ठीक है, क्योंकि पाई बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। अब ये O three C C L four water के साथ क्या करेगा, अब ये ट्रांस टू ब्यूटीन है, ध्यान देना, अब सिस हो या ट्रांस हो, ओजोनोलिसिस में कोई मतलब ही नहीं ना, सिस होती तब भी सेम होता, ट्रांस होती तब भी सेम होता, ठीक है। क्या करोगे अब आप देखना, आप इस वाले बॉन्ड को ब्रेक करते, किससे? ओ और ओ से, तो इधर ओ और इधर ओ, दोनों जगह ओ दे देते। अब जिस कार्बन पर ओ लगा है उसी कार्बन पर एच है, तो इसको भी ऑक्सीडाइज करना है। क्यों? वाटर लिखा है, क्या लिखा है? वाटर लिखा है। कौन सा है? ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस है ये। इधर देखो, इस CH के बीच में O लगा देते तो ये क्या बन गया? एसिटिक एसिड बन गया ना, दो मोल। तो दो मोल एसिटिक एसिड बन गया बेटा, ये दो मोल एसिटिक एसिड, ठीक है, ऐसा होता है। Hg2 plus water के साथ क्या करेगा? अल्काइन है, पाई बॉन्ड ब्रेक कर दो, एक जगह प्लस एक जगह माइनस बना दो, ठीक है। मान लो आप ऐसा कर रहे हो, इसको इस तरीके से तोड़ रहे हो, यहां माइनस यहां प्लस, ठीक है, ऐसा तोड़ रहे हो। तो आप क्या करोगे, इसको क्या दे दोगे? OH और इसको H। तो E वाला, E वाला आपको ऐसा दिखेगा, एक्चुअल में E वाला इसका कीटो फॉर्म दिखेगा, है ना। मतलब पहले मैं ये बना रहा हूं इनॉल, और इसका टॉटोमर बना दो, ठीक है, इसका टॉटोमर बना दो। टॉटोमर कैसा बनेगा इसका? ये वाला H इसके पास चला जाएगा और ये पाई बॉन्ड यहां शिफ्ट हो जाएगा, है ना। तो इस इनॉल का टॉटोमर क्या बनेगा? टू ब्यूटेनॉन। तो E वाला क्या आ जाएगा आपका? टू ब्यूटेनॉन, ठीक है। पहले आप क्या करोगे, ये रिएक्शन मैं अलग कर देता हूं थोड़ी सी, है ना, ऐसे इधर साइड में। पहले आप क्या करोगे, वाटर ऐड करोगे, इनॉल बनेगा, इनॉल का कीटो आंसर देना आपको फाइनल। आ गए सारे, इसका ए आया, बी आया, सी आया, डी आया, ई, ई आया, एफ आया, जी आया, हो गए क्लियर एकदम मामला। इस तरीके के क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। सही थे आप लोगों के, क्या बात है, गजब। ठीक, तो कहानी ये है कि आज हमारा अल्काइन जो है कंप्लीट हो गया है। अब हम मुलाकात करेंगे आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, बेंजीन पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में बेंजीन कर देंगे। ज़्यादा रिएक्शन उसमें नहीं है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन उसकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, वो अपन डिटेल में पढ़ेंगे। चलो तो फिर जाते जाते हम आपको एक बात कहना चाहते हैं। ये बात हमारे दिल में बहुत दिनों से थी, हम आपसे कहना चाह रहे थे लेकिन कह नहीं पा रहे थे, आज कह देते हैं। थैंक यू सो मच, आप लोग यहाँ पर आए और आपने हमसे अल्काइन पढ़ा, और अल्काइन पढ़ के सवाल भी बना लेना, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व कर लेना इसके। क्लियर है मामला? तो अपना क्या क्या हो चुका है, हाइड्रोकार्बन नियर अबाउट अपना कंप्लीट होने पर आ गया है, अपना एक बेंजीन वाला टॉपिक बचा है ये, ठीक। तो ये कर लेंगे और फिर एनवायरमेंटल Chemistry भी कर लेंगे अपन एक दो लेक्चर में, तो आपका खत्म हो जाएगा काम, ठीक। हार्डली ये मान लो एक दो तीन, दो तीन लेक्चर में अपना काम हो जाने वाला है, ठीक है। क्लियर एकदम मामला? और आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लो सारी चीज़ों की जो अभी चल रही है आपकी ज़िंदगी में, आप बस पढ़ाई पर फोकस करो, आपको किसी से कोई मतलब नहीं होना चाहिए, आपको पढ़ना है, बस ये ध्यान रखो, ठीक। हम तो आपसे बस यही कहना चाह रहे हैं कि भैया पढ़ो, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, बहुत ज़्यादा उस पर फोकस मत करो। अच्छी बात है कि आप पढ़ रहे हो इस प्लेटफॉर्म से, ये बहुत बहुत अपने आप में बहुत गर्व की बात है आपके लिए और हमारे लिए भी कि हम यहाँ पर काम कर रहे हैं और आप यहाँ पर पढ़ रहे हो, ठीक है। क्लियर है एकदम? मतलब आपके एंड से आप तो अपना अच्छा सोचो, ठीक है, आप अपना अच्छा सोचो, आपको जहाँ समझ में आता है आप वहाँ पढ़ोगे ना, सीधी सी बात है, ठीक है। तो आप जहाँ आपको अच्छा लग रहा है आप वहाँ पर पढ़िए।
आप ज़बरदस्ती के बहस में मत पड़िए कि ऐसा हो गया वैसा हो गया। मेरे, मैं, ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू है। देखो सीधी सी बात है, आपको पढ़ना है, आपका तो मेन फोकस क्या है, पढ़ना है, सिलेक्शन लेना है। तो सिलेक्शन लो, कहीं से भी लो, लेकिन सिलेक्शन लो, आप अपने लिए अच्छा करो। हम लोग तो क्या सपोर्ट कर रहे हैं आपका, ठीक है। तो जितना हम लोगों से हो सकता है हम आपके लिए सपोर्ट के लिए खड़े हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। जो काम यहाँ पर होता है वो आपको पता है कहीं नहीं होता है, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल सपोर्ट, देखो आपका भी सपोर्ट जरूरी है और हम आपको भी सपोर्ट कर रहे हैं, दोनों चीज़ें हैं। आपको भी सपोर्ट करना चाहिए हम लोगों को, और हम तो आप अपनी तरफ से जितना हो सकता है उतना सपोर्ट करेंगे ही। आपको अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ाएंगे, बढ़िया आपका रिवीजन कराएंगे, क्वेश्चन कराएंगे, सारी चीज़ें होंगी यहाँ पर, ठीक है। बहुत बढ़िया तरीके से करेंगे। और आप जानते हो हमारी टीम बड़ी खतरनाक है, ठीक है, सब लोग बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, <laughs> सभी लोग बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। ओके, तो चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.